हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने चाहरी हूं न्यू डिजाइन दोर्मेट इसे बनाने के लिए मैंने तिन कलर की बूली है और इसको मैंने बहुत आजान तरीके से बताया है चलिए इसको इसको इस्टार्ट कर लेते हैं यह देखिए यहां पर मैंने 20 फंदे ले लिए हैं और देखिए जो कलर आपके पास कम हो उसके फंदे आप पहले डालेंगे और आप साड़ी से बना रहे हैं तब इस तरीके से बना आएंगे तो यहांestly मैंने 10 फंदी यह बाइट लिएयर 10 फंदे रेड लिए है और यहां प 5 फंदे बढ़ जाएंगे तो 25 फंदे का ये बनके कम्प्लीट हो जाएगा तो देखिए यहां से एक फंदा हम पहली रो में ही बढ़ा लेंगे एक बढ़ा लिया उसके बाद हम ये देखिए रेड के फंदे यहां तक बुन गए आप देखिए हम यहां से इसको हम ऐसे कर देंगे और इसको ऐसे बुलेंगे और दो फंदे यहां पर बिना बुने छोड़ देंगे बुल को यहां से घुमाएंगे और सलाई को पलट लेंगे और यहां पर जो जैसा है उसको में बैसे ही बनाते हुई जाऊंगे लाश्ट कर दो करेंगे इसको थोड़ा सा खीचेंगे आगे के साइड लाएंगे यहां से हम रेड गलर से बुलेंगे पलट लेंगे आप देखिए यहां से एक फंदा फिर से बढ़ाएंगे ऐसे आप देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे और इस वाली बूल को थोड़ा सा टाइट कर लेंगे और यहां से ऐसे बढ़ाएंगे ताकि यहां पर अच्छे से जोईंट अब हो जाएए और देखिए लाश्ट में दो फंदे फिर से छोड़ दूंगी बिना बुने यहीं से पलट लूंगे और यहां पर जो जैसा है उसको में बैसे ही बनाते हुए जाओंगी दोनों तरफ से इसको ऐसे किया थोड़ा साइसे खीच के आगे लाएंगे यह देखे इस तरह से यह रोग कंप्रीट हो गई आप देखिए इसी तरीके से हम यहां पर दो दो फंदे छोड़ते जाएंगे और यहां पर एक एक फंदा बढ़ाते जाएंगे तो अभी मैंने दो बढ़ा लिए और चार चोड़ दिये अभी मैं 6 और चोड़ोंगे और यहां पर 3 और बढ़ाऊंगे तो 5 फंदे बढ़ जाएंगे और 10 फंदे दो दो करके यहां पर चूट जाएंगे फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए यहां पर मैंने 10 फंदे चोड़ दिये हैं और 5 फंदे एक और इस बाले को हम थोड़ा सा अंदर के साइड लाएंगे यह देखिए रेड तक मैंने इसको बना लिया अब यहां से देखिए इसको मैंसे कर देंगे और यह चूटे हुए भंदे सारे यहां तक बुल लेंगे एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नौ दस अब देखिए यहां से हम पलट लेंगे और एक भंदा उतारेंगे भूल को अपने तरफ यहां से पूरी रो उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे अब देखिए इसको ऐसे क्रोस करा देंगे इसको आगे लाएंगे यह देखिए यहां तक बना लिया ऐसे अब देखिए यहां से हम फंदे घटाना इस्टार्ट करेंगे इधर से हम बढ़ा रहे थे और इधर से हम फंदे घटाएंगे तो देखिए यह दो का एक किया ऐसे उसके बाद देखिए ऐसे दो तीन चार पाच छे साथ आठ नोग दस ग्यारे बारे तेरे तेरे फंदे बुने उसके बाद देखिए इसको यहां से करेंगे यहां से एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ आठ बंदे बुने दो बिना बुने फिर से छोड़ती है अब यहां इसे पलट लेंगे इसको यहां से यही बुनते हुए जाएंगे जो जैसा कलर है इसको ऐसे करेंगे इसको आगे लाएंगे यहां से फिर से पलट लेंगे और देखिए यहां पर फिर से दो काई करेंगे आप इसको एक खंदे उतार के भी ऐसे बूल आगे करके यहां से ऐसे भी कर सकते हैं दो काई तो मैंने देखिए यहां से दो काई करके कि इसको आज आजू इसको ऐसे करेंगे यहां से बूने अब देखिए फिर से दो फंदे बिना बूने छोड़ देंगे और बूल को यहां से ऐसे बनाते हुए इसको हम complete करें इसको देखिए ऐसे close करा देंगे अब फिर से इसको पलट लेंगे अब देखिए एक फंदा उतारेंगे बूल का अपने तरब दो कर दिया उसके बाद इसको ऐसे ही बनाएंगे आप देखिए इसी तरीके से यहां पर तीन फंदे घट गएं दो और गटाऊंगी और यहां से मैं इस तरह से दो दो करके यह तीन बार और चोड़ दोंगी तो मै पर दिकाते हूं यह देखिए यहां पर मैंने 5 फंदे एक एक करके घटा दिये और यह 10 फंदे छोड़ दिये आप देखिए यहां से हम यह रेड बाला कलर फिर से लगाएंगे तो देखिए इस रो में ऐसे ही इसको आप देखिए यहां से यह सभी भंदे हम लाच तक बुन देंगे चूटे हुए यह बना लिए और यहां से अब उल्टा इसको बुनेंगे यह देखिए इसको हम क्रोस कराएंगे बुन को इदर लाए और यह उल्टे बुनते हुए लाच तक कंप्लीट करेंगे यह देखिए इस तरह से यहां पर यह ऐसी कंप्लीट होती जाएगी डिजाइन डलके देखिए इसको रिपीट करते हुए हम इसको पूरा बनाके कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं देखिए इस तरह से आएगी डिजाइन इसमें